Yes.
He did it.
Ibort.
He went all in.
Dump it.
Hello everyone, welcome to today's update. तो कल रशिया यूक्रेन की वॉर का हमने फर्स्ट डे देखा एंड उससे मार्केट पे काफ़ी खतरनाक इफेक्ट आया, उसको हम डिस्कस करेंगे। मार्केट्स अप है एक बहुत शार्प डिक्लाइन के बाद, तो वो क्यों अप है, आपको यहाँ पे बाय करना चाहिए, सेल करना चाहिए, उसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। charts पे देखेंगे बीटीसी के बेस्ट पॉइंट्स क्या है, सपोर्ट कहाँ पे, रेजिस्टेंस कहाँ पे है, एंड अगर हमें यहाँ पे कोई अच्छा सा ट्रेड दिखेगा तो हम आपको उसके बारे में बताएंगे। तो let's get back to the screen, video पूरी जरूर देखना। तो सबसे पहले देखते हैं हम मार्केट का हीट मैप, एंड मार्केट का हीट मैप बिल्कुल ही ग्रीन है, कुछ कुछ कॉइन यहाँ पे डार्क ग्रीन भी है एंड आप देख सकते हो कि बार बार डार्क ग्रीन कौन कौन से कॉइन हो रहे हैं। लूना और एवैक्स बहुत जल्दी बाउंस कर रहे हैं, इसका मतलब है फंडामेंटल्स इनके बहुत स्ट्रॉन्ग है एंड ये अच्छा खासा कैरी फॉरवर्ड करेंगे एंड ये आपके one of the best recommended coins है हमारी साइड से, तो I hope आप इनको बाय करके रख रहे हैं। इसके बाद रून भी है, रून ने भी एक अच्छा रिकवर करा है, ठीक है। अभी बाय ऑल दो ये अपने ऑल टाइम ऐसे काफ़ी डाउन है, लेकिन रिकवरी में आप देख रहे हो कि बहुत जल्दी जल्दी ये लोग रिकवर कर लेते हैं। अभी रिकवर कर रहे हैं बट अभी बाय मत करना क्योंकि मार्केट इज ग्रीन, बहुत ज़्यादा ग्रीन एंड ग्रीन मार्केट्स में कभी बाय नहीं करते हैं। कल भी मैंने आपको बताया था रेड मार्केट्स हैं, थोड़ा सा फंड में डिप्लॉय कर रहा हूँ, अपना ए I P restart कर रहा हूँ एंड आज मार्केट्स ग्रीन है, तो जिसने कल बाइंग की होगी वो आज प्रॉफिट बुक कर ले, क्योंकि ये वाला I don't think pump sustain कर पाएगा। क्या रीज़न है उसका? क्योंकि अभी यूक्रेन रशिया वॉर जब स्टार्ट हुई है, अगर इस वॉर में हमारे पास यूएस या फिर कोई भी कंट्री और कूद जाती है या फिर रशिया पे सैंक्शंस कर देती है, कुछ भी हो जाता है, तो एक्सकलेट बहुत जल्दी हो सकता है कॉन्फ्लिक्ट और एक बहुत शार्प डिक्लाइन दोबारा से आ सकता है। तो इस टाइम पे हम charts को देखें तो कल हमारे एक्सपेंडिंग ट्रायंगल से यहाँ पे हमें बाउंस मिला था, ठीक है, सपोर्ट मिला, फिर से इसने ब्रेक किया एक्सपेंडिंग ट्रायंगल को एंड ये सपोर्ट जो हमने नीड टू रीटेस्ट this करा था वो अब इस पे काम तो नहीं करेगा क्योंकि ये यहाँ से ब्रेकआउट हुआ है, तो उसको इस एरिया पे टेस्ट करना है around thirty seven four hundred dollars पे, बट यहाँ पे भी अच्छा होल्ड कर रहा है एंड मुझे नहीं लगता कि आपको यहाँ पे बाइंग करनी चाहिए या इसको ऐसे बुलिश सिग्नल लेना चाहिए, क्योंकि again war conditions are very uncertain and इसमें लेवरेज ट्रेड लेना, स्पेशली एक छोटा ट्रेडर जो लॉस इतना नहीं ले पाएगा, उसको I think avoid करना चाहिए। आज थोड़ा सा वेट करो, let, let us monitor the war, कौन घुस रहा है कौन नहीं घुस रहा है, क्या पता दो तीन दिन में रिजॉल्व हो जाए, क्योंकि वर्ल्ड इकोनॉमीज यहाँ पे नहीं लेना चाहेंगे इतना बुरा अपने साइड से। इसके बाद इसका मेजर रेजिस्टेंस जो है अभी भी थर्टी नाइन फाइव हंड्रेड से फोर्टी थाउजेंड है, कल यहाँ पे जाके रिजेक्ट हुआ है एंड अभी इस एरिया पे एक अच्छा सपोर्ट है, तो यहाँ से सपोर्ट बनाएगा, पर जैसे ही इसको ब्रेक करता है काफ़ी नीचे जाएगा। अब मुझे ये बताओ कि यार वॉर कंडीशंस हैं, सब लोग पैनिक कर रहे हैं, तो मार्केट क्यों पंप किया है? ठीक है, मार्केट इसलिए पंप किया है क्योंकि कल यहाँ पे बहुत सारे लोगों ने शॉर्ट्स खोल दिए होंगे कि अरे अब तो गिर गया मार्केट, अब हम नीचे जा रहे हैं, तो एक्सचेंजेस अपना यहाँ पे लॉस नहीं कराना चाहते हैं एंड इसलिए उन्होंने पंप किया ताकि शॉर्ट्स यहाँ पे लिक्विडेट हो जाए। एंड अगर हम कंपेयर करते हैं लिक्विडेशंस को, लिक्विडेशंस का डेटा देखते हैं तो कल हम ऑलमोस्ट आधा बिलियन डॉलर्स का लिक्विडेशन कल ट्वेंटी फोर आवर्स में हुआ है एंड कंटिन्यू हो रहा है। एंड शॉर्ट्स पे भी काफ़ी सारे शॉर्ट्स तो बंद हो गए होंगे, काफ़ी सारे लिक्विडेट हो गए हैं, तो ये भी हमें यहाँ पे नज़र में रखना है कि क्यों पंप आया है, ऐसा नहीं है कि रिकवरी स्टार्ट हो गई है, ठीक है। अब एक्सपेंडिंग ट्रायंगल हमारा ब्रेक हो गया है, लेट्स सी कि वापस ट्रेंड पे सपोर्ट बना पाता है या नहीं बना पाता है। इसके बाद चलते हैं हम इथीरियम पे। इथीरियम की साइड से हम देखें तो अभी अच्छे सपोर्ट पे है, twenty six hundred is a good support. इसके पास रेजिस्टेंस आएगा ट्वेंटी सेवन हंड्रेड डॉलर्स पे एंड जो मेन सपोर्ट है, जो बेस सपोर्ट है वो ट्वेंटी थ्री हंड्रेड डॉलर्स पे रहेगा। इसके अकॉर्डिंग ही इसको आपको ट्रेड करना है। इस पर आपको यहाँ से भी एक एक्सपेंडिंग ट्रायंगल बनता हुआ दिखेगा रफली एंड ये भी उसी टाइप का ब्रेकआउट फॉलो कर रहा है जैसा कि हमारा बिटकॉइन कर रहा था। मेरे हिसाब से Ethereum is not at a buying point right now, wait for it to go down. I think war situations का इफेक्ट यहाँ पे आएगा एंड हम धीरे धीरे गिरेंगे, unless you are doing a D C A जो कि डेली बाइंग होती है, जो मैं भी कर रहा हूँ। उसके अलावा अगर आप बड़ा अमाउंट इन्वेस्ट कर रहे हो तो wait for a red day, ठीक है। ग्रीन डेज पे कभी हम बाई नहीं करते हैं। कल रेड डे था, कल आपको बताया था कि वहाँ से हमने स्टार्ट कर दिया है बाई करना, ए आई पी वगैरह कंटिन्यू कर दिया, but that is how you should be playing it. Luna की देखें तो लूना कल हमारी अपडेट के बाद गिरा था, ठीक है, एक शार्प डंप आया इसमें। कल हमने आपको ट्रेड भी दिया था इसका, काफ़ी लोगों ने वो ट्रेड लिया भी, ट्वीट भी किया है, मैंने शेयर कर दिया था अपने टेलीग्राम ग्रुप पे, तो आप ज्वाइन कर सकते हो उसको। एंड यहाँ पे लूना उसके बाद अच्छा अपसाइड गया है, हमारे सपोर्ट से गया है बिल्कुल, और सपोर्ट के बाद अब ये रेजिस्टेंस के पास है, तो रेजिस्टेंस इसका है sixty eight point five dollars पे एंड वहाँ से इस पे रिजेक्शन आ रहा है। तो बिटकॉइन कंटिन्यू भी करता है तो हमारे पास सेवेंटी फाइव डॉलर्स और सिक्सटी एट डॉलर्स पे दो रेजिस्टेंसेज हैं। तो अगर आपने शॉर्ट करा और आपने शॉर्ट को बंद नहीं करा कि चलो और नीचे जाएगा और आप फंस गए हो, तो ये दो पॉइंट्स है जो उनको आपको नज़र पे रखना है। एस एन पी फाइव हंड्रेड का देखें तो एस एन पी फाइव हंड्रेड में अब आपको फोर आवर्स के चार्ट पे भी वो वी शेप पैटर्न दिख जाएगा जिसको हम डिस्कस कर रहे थे। ये वी शेप पैटर्न हमने डिस्कस किया था, तो यहाँ पे आपको फॉर्म होता हुआ दिख रहा है फाइनली एक वी शेप रिकवरी। मैंने S N P five hundred से आपसे बोला था आई आएगी, क्योंकि डबल टॉप ब्रेकआउट के बाद जब हम गिरते हैं उसके बाद एक वी शेप रिकवरी आती है। तो वी शेप रिकवरी में हम आ रहे हैं, रिकवरी बाउंस आ रहा है। तो रिकवरी बाउंस और बिटकॉइन का पंप बहुत ज़्यादा एक साथ आए हैं, तो इसका तो एक तो कोरिलेशन हमने आपको बताया हुआ था कि वी शेप रिकवरी जब आएगी उस हिसाब से बिटकॉइन भी बाउंस कर सकता है। अब बात करते हैं आपकी स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए आज। आई थिंक जो स्ट्रैटेजी आपको फॉलो करनी चाहिए कि आप आइडेंटिफाई करो कि आपके कौन से कॉइन्स शिट कॉइन्स या फिर फालतू के कॉइन्स है या फिर फंडामेंटली इतने स्ट्रॉन्ग कॉइन्स नहीं है, ठीक है। मान लो वो कॉइन आपका सेवेंटी परसेंट डाउन है, ठीक है, एंड यहाँ पे बिटकॉइन ही आपका फिफ्टी परसेंट डाउन है। हो सकता है इथीरियम हमारा around sixty sixty five percent down होगा टॉप से। तो आपको आइडेंटिफाई करना है कि ऐसे कौन से शिट कॉइन्स हैं जो they might not survive bear market या फिर फंडामेंटली वीक हैं कॉइन्स, और उनको सेल करो, ठीक है। मान लो आपने सेवेंटी परसेंट लॉस में उनको सेल करा और आपने इथीरियम उसकी जगह बाय कर लिया जो कि सिक्सटी परसेंट डाउन है टॉप से, तो आपका दस परसेंट का ही लॉस यहाँ पे रियलाइज़ होगा एंड बाकी आप इथीरियम पे कंटिन्यू कर सकते हो। ऐसे करके आप शिफ्ट करो, क्योंकि ग्रीन मार्केट है तो एक अच्छा मौका है आपका कि आप लॉसेस थोड़े थोड़े बुक करके अच्छे कॉइन्स में शिफ्ट हो जाओ, क्योंकि जब रिकवरी आएगी ना तो अच्छे कॉइन्स बहुत जल्दी रिकवर करते हैं, जैसा कि हमने आपको बाइंग एवरीथिंग ऑन वजीरेक्स वाली सीरीज़ से अपनी दिखाया हुआ है। तो मेक श्योर कि आप इस टाइप से शिफ्ट हो जाओ, क्योंकि अगर वॉर आती है और ढंग से वॉर आती है, यूएस कूद जाता है, तो मार्केट ने बहुत बड़ा प्लंज लेना है एंड रिकवर नहीं करेंगे सारे कॉइन्स। अगर आप ट्वेंटी एटीन, 2017 के मार्केट्स, बेयर मार्केट्स को ऑब्जर्व करोगे तो बहुत सारे कॉइन्स ऐसे थे जो रिकवर नहीं करे हैं, ठीक है। तो that is what I will be suggesting कि आप करो, मैं भी यही करूँगा। अभी मेरे स्पेकुलेटिव कॉइन्स हैं बहुत सारे, तो मैं उनको शिफ्ट कर रहा हूँ अब। That is my plan going to be. थोड़ा सा लॉस मैं यहाँ पे बुक कर लूँगा, लेकिन that acts as an insurance कि मुझे बाद में बड़ा लॉस ना हो, ओके। तो that is it for this video guys. I hope आपको अच्छी लगी होगी, लगी होगी तो प्लीज़ लाइक कर देना वीडियो को, सब्सक्राइब कर देना चैनल को, and I will see you in the next one. अगर आपने एंड तक वीडियो देखी है तो प्लीज़ कमेंट पुतिन भाई क्या कर रहा है तू।
भाई क्या कर रहा है यार तू?
Yeah. बजे रिपीट पे ये बीट गोरी पैग खींचे नीट लफ्ज मेरे हथियार पहली चोट में के सीन जैसे गिलटीन रगो मैं बहरा निकटी जैसे मैं ही वो जिसको ढूँढने की तुझको होड़ कर ले रोल नहीं तो होगी तोड़ फोड़ बना के मोर तेरा कर।